दोस्तों YouTube की तरफ से तीन न्यू मोनेटाइजेशन पॉलिसी आ चुका है। अब नए यूट्यूबर को अपने चैनल मोनेटाइज करने के लिए काफी ज्यादा मशक्कत करना होगा। और यहां पर नए यूट्यूबर छोड़ दो, जिसका चैनल मोनेटाइज है तो उसके लिए भी अपडेट आया है, पॉलिसी में चेंजमेंट हुआ है। अगर आप ये गलती करते हो तो आप परेशान हो जाओगे, अपने चैनल को दोबारा मोनेटाइज नहीं कर पाओगे। अगर किसी भी तरह से अगर आपका डिसेबल होता है तो परेशान हो जाओगे आप। तो मैं आज आपको बताऊंगा जो कि आपको तीन ऐसे अपडेट जो कि YouTube की तरफ से आया है, तीनों मोनेटाइजेशन पॉलिसी का है। अगर आप ये तीनों गलतियां करते हो अपने चैनल पर तो आपका चैनल पर एक हज़ार सब्सक्राइबर चार्जर हाउस का वॉच टाइम भी कंप्लीट हो जाएगा ना, तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको एक एक करके तीनों अपडेट बताता हूं, और जिसका चैनल मोनेटाइज है तो आपके लिए एक अपडेट है। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे Winner देख सकते हैं, तो इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में कर दिया हूँ एंड अपना कम्युनिटी पोस्ट में, तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड इसके चैनल को सपोर्ट करो। और दोस्तों नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner चाहते हैं अपने चैनल को प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में आपको प्यारा सा कमेंट कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप Winner आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं एक साथ दोनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे पहला अपडेट। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि एक नए YouTube चैनल को मोनेटाइज करने के लिए 1000 सब्सक्राइबर चाहिए, चार्जर हाउस का वॉच टाइम चाहिए, जब या फिर 10 मिलियन व्यूज चाहिए वॉच टाइम की जगह पर। तो अगर आपका ये क्राइटेरिया अगर कंप्लीट हो जाता है तो आपको मोनेटाइजेशन अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन नए नए यूट्यूबर अपने चैनल में बहुत सारे गलतियां करके रखता है, जिसके कारण क्या होता है कि बहुत सारे क्रिएटर का चैनल एक बार में मोनेटाइज नहीं होता है। आपने अप्लाई किया, आपका सारा क्राइटेरिया कंप्लीट हो चुका है, लेकिन आपने जब अप्लाई किया मोनेटाइजेशन के लिए, अगर किसी भी रीजन से, मान लीजिए कोई ऐसा आपके चैनल पर वीडियो है जो कि रीयूज कंटेंट है, एक वीडियो है, लेकिन वो आपको स्टार्टिंग में पता नहीं चलेगा, आपने अप्लाई के लिए भेज दिया। अब अगर रीयूज कंटेंट देख अगर वो मोनेटाइज नहीं करता है एक बार में यूट्यूब, तो तीन चांस मिलता था पहले, जो कि तीन चांस कब कब मिलता था, तीस दिन बाद दोबारा रीअप्लाई कर सकते हो, उसके बाद फिर से तीस दिन बाद दोबारा रीअप्लाई कर सकते हो। लेकिन यहां पर बहुत ही बड़ा चेंज कर दिया है पॉलिसी को। अगर आपका नया चैनल है, अगर आप फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हो मोनेटाइजेशन के लिए, अगर आपका रीयूज कंटेंट आता है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम से अगर आपका चैनल फर्स्ट टाइम मोनेटाइज नहीं होता है, तो आपको दोबारा रीअप्लाई करने का तीस दिन में ऑप्शन तो मिल जाएगा। लेकिन अगर आप दोबारा, मान लीजिए दोबारा फिर से गलती करते हो और तीसरी बार जी जब आप रीअप्लाई करना चाहते हो तो आपको फर्स्ट टाइम रीअप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर फिर से गलती करते हो और दूसरी बार फिर से अगर रीअप्लाई करना चाहते हो आप, तो आपको नब्बे दिन का वेट करना होगा। तो चेंज यही हुआ है, पहले आपको तीस तीस दिन में रीअप्लाई करने का ऑप्शन मिलता था और तीन बार रीअप्लाई कर सकते थे, लेकिन अभी पॉलिसी चेंज कर दिया गया है। एक बार में अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होता है तो अगर आपका नया चैनल है, अगर अभी तक मोनेटाइज नहीं किए हो तो आपको एक बार तीस दिन का चांस मिलेगा, लेकिन दूसरे बार आपको नब्बे दिन वेट करना होगा। तो इसलिए भाई चैनल पर ज्यादा गलती मत करना, दूसरे का वीडियो मत अपलोड करना, संभल कर काम करना, पहले अपने चैनल को फ्रेश कर लेना, उसके बाद ही मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करना। तो पहला अपडेट ये है। अब दोस्तों दूसरा अपडेट ये है कि जिसका चैनल ऑलरेडी मोनेटाइज है, अगर मान लीजिए आपका चैनल मोनेटाइज है, अगर आपका चैनल मोनेटाइज है किसी भी रीजन से अगर आपका डिसेबल हो जाता है मोनेटाइजेशन, तो आपको यहां पर 30 दिन का चांस नहीं मिलेगा, यानी कि 30 दिन बाद आप रीअप्लाई नहीं कर सकते हो।
अगर आपका चैनल डी डिसेबल हो जाता है मोनेटाइजेशन तो आपको 90 दिन का वेट करना होगा। तो यहां पर बहुत ही बड़ा पेनल्टी लग गया। अब अब कोई भी क्रिएटर का चैनल मोनेटाइज अगर डिसेबल होता है तो उसको 90 दिन वेट करना होगा, उसके बाद ही वो रीअप्लाई कर सकता है। तो ये पॉलिसी में बदल दिया गया है और इसे आपको यूट्यूब के बीटा स्टूडियो में जाकर एक्सेप्ट करना होगा 5 तारीख से पहले। तो ये हो गया दो। अब तीसरा अपडेट ये है कि रीयूज कंटेंट के बारे में। दोस्तों देखिए, रीयूज कंटेंट क्या होता है कि अगर आप अपने चैनल पर किसी दूसरे का वीडियो अपलोड किए हो, किसी दूसरे का वीडियो अपलोड किए हो या फिर कोई सेम जगह पर अगर मान लीजिए बहुत सारे लोगों ने वीडियो बनाया है तो कंटेंट एक ही है, लेकिन सब लोगों ने अगर एक ही डायरेक्शन से वीडियो बनाया है, एक ही तरीके से बनाया है, तो वो रीयूज कंटेंट अगर आ गया तो आपका चैनल डीमोनेटाइज कर दिया जाएगा। यूट्यूब क्या करता है कि जिसका चैनल मोनेटाइज भी हो गया है तो एक साल, दो साल, छह महीना में उसके चैनल को रिव्यू करते रहता है। अगर आपके चैनल में दो साल बाद भी अगर कोई ऐसा वीडियो मिलता है मोनेटाइज के बाद तो भी आपका चैनल डीप डिसेबल कर दिया जाएगा मोनेटाइज। तो इसलिए भाई रीयूज कंटेंट से बचकर रहना। और बाकी एक चीज मैं आपको एक्स्ट्रा बताता हूं जो कि कोई भी क्रिएटर आपको नहीं बताएगा, वो चीज क्या है, अगर दोस्तों आप अपने चैनल पर सेम टाइटल पर लगातार तीन वीडियो बनाते हो तो आप संभल कर रहना। कोई भी टाइटल पर लगातार तीन वीडियो बनाते हो तो आप संभल कर रहना। दोस्तों अपने चैनल पर आप सेम टाइटल पर लगातार तीन वीडियो मत बनाना, सेम टॉपिक को तीन बार मत कवर करना लगातार। अगर मान लीजिए आपने एक वीडियो बनाया सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तो दूसरा फिर कल बना रहे हो सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तीसरा फिर बना रहे हो सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तो ये यूट्यूब का पॉलिसी का उल्लंघन होता है और आपका चैनल बिना बोले डिसेबल कर दिया जाएगा। तो कभी भी सेम टाइटल पर लगातार तीन वीडियो मत बनाना। अगर आपको बनाना है तो कम से कम एक दिन दो दिन बीच में दूसरा वीडियो बनाओ, फिर से उस टॉपिक को कवर करो, फिर से दूसरा वीडियो बनाओ, फिर से कवर करो। लगातार सेम टाइटल पर तीन वीडियो नहीं बनाना है। और प्लस में उसके बाद सेम टाइटल, डिस्क्रिप्शन, सारा चीज आपको सेम नहीं रखना है, सारे वीडियोस में कुछ डिफरेंस रखना है। डिफरेंस रखेंगे तो आपका चैनल पर कुछ नहीं होगा। अगर आप मतलब देखिए यूट्यूब क्या कहता है कि लोग मतलब आपका डेली कुछ ना कुछ अलग होना चाहिए, तो ये समझ गया। बाकी देखिए एक वीडियो को आप दो तीन चैनल पर अपलोड मत करना, एक वीडियो को एक ही चैनल पर अपलोड करना। अगर मान लीजिए एक वीडियो को आपने इस चैनल पर अपलोड किया, दूसरे भी चैनल पर अपलोड किया, तीसरे भी चैनल पर अपलोड किया, तो क्या होगा कि आपका जो दूसरा वाला चैनल है वहां पर आ जाएगा रीयूज कंटेंट, तीसरा वाला चैनल है वहां पर आ जाएगा रीयूज कंटेंट, और वो चैनल मोनेटाइज कभी भी नहीं होगा। तो कभी भी एक वीडियो को दो तीन चैनल पर अपलोड मत करना। केवल अगर आपका भी वीडियो है, खुद का वीडियो है, फिर भी अपलोड नहीं करना है, और दूसरे का वीडियो तो अपलोड करना ही नहीं है। तो आप यहां पर समझ गए। तो ये कुछ तीन अपडेट जो कि मैं आपको बताया। अगर आपको अपडेट पसंद आया है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।